आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शंस में से Toothless mammal कौन सा है। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, पहला हमें दिया हुआ है स्लॉथ। स्लॉथ की जब हम बात करते हैं तो ये एक कॉमन आर्बोरियल मैमल है। आर्बोरियल मतलब ये ट्रीज पे ही रहता हुआ जनरली पाया जाता है और इसको इसकी स्लो मूवमेंट्स के लिए और इनएक्टिविटी के लिए जनरली जाना जाता है। इसके बाद एंट ईटर हमें दिया हुआ है। ये अगेन हमारे पास एक तरह का प्लेसेंटल मैमल होता है जिसका हम देख सकते हैं कि एक इलोंगेटेड स्नाउट है और एंट ईटर इसको इसीलिए बोलते हैं क्योंकि अगर इसकी डाइट को हम देखें तो मेनली ये टर्माइट्स पे और एंट्स पे फीड करता है और अपनी लॉन्ग स्टिकी टंग को यूज़ करके ये एंट्स को अपने माउथ तक लाता है। इसके बाद आर्माडिलो जो हमें दिया हुआ है, ये अगेन हमारे पास इस तरह का मैमल है जिसके ऊपर हम देख सकते हैं कि एक लेदरी प्रोटेक्टिव कवरिंग या शील्ड यहाँ पर प्रेजेंट है। लेकिन टूथलेस की यहाँ पर बात हो रही थी, तो अगर इन एनिमल्स की क्लासिफिकेशन हम देखें, हमारे पास मैमल्स की क्लास के अंदर यानी मैमेलिया के अंदर एक जेन आर्थरा नाम का एक सुपर ऑर्डर होता है और इस सुपर ऑर्डर में इन सभी एनिमल्स को हम प्लेस कर सकते हैं। इसके बाद में हमारे पास पाइलोसा नाम का यहाँ पर एक ऑर्डर है जिसमें हम स्लॉथ्स को और एंटीटर्स को इन दोनों को प्लेस करते हैं। यानी स्लॉथ और एंटीटर ये दोनों तो एक ही ऑर्डर में आ गए पाइलोसा में, और स्लॉथ, एंटीटर, आर्माडिलो ये तीनों ही मैमल्स जेन आर्थरा नाम के सुपर ऑर्डर में प्लेस किए जाएँगे। और इस सुपर ऑर्डर का क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? माना जाता है कि इसके सभी मेंबर्स जो हैं वो इकट्ठे इवॉल्व हुए थे साउथ अमेरिका में करीब 60 मिलियन ईयर्स अगो, और कहते हैं कि बाकी सारे मैमल्स का जो एवोल्यूशन है उससे हटकर ये करीब 100 मिलियन ईयर्स अगो एक सेपरेट लिनिएज में चले गए थे। यानी इनका एवोल्यूशन जो जेनार्थरा सुपर ऑर्डर के मेंबर्स हैं, इन मैमल्स का एवोल्यूशन बाकियों से अलग हुआ है बाकी मैमल्स से। और यही रीज़न है कि हमने देखा कि इस सुपर ऑर्डर में जो भी एनिमल्स इवॉल्व हो रहे थे उनके पास स्टबी टीथ प्रेजेंट थे, यानी दांत उनके छोटे-छोटे थे, बाकी मैमल्स के कंपैरिजन में एवोल्यूशन के टाइम पर ये रिड्यूस थे। लेकिन अब अगर हम देखते हैं तो स्लॉथ बेयर में हमें दांत मिल जाते हैं क्योंकि मेनली इसकी डाइट में लीव्स होती हैं और इन लीव्स को बाइट करने के लिए यानी फूड की बाइटिंग और ग्राइंडिंग के लिए इसके अपर और लोअर दोनों जॉ में अलग-अलग तरह के टीथ प्रेजेंट होते हैं। फिर आर्माडिलो की बात करें तो आर्माडिलो के पास भी प्रॉपरली जैसे जॉ में एम्बेडेड टीथ होने चाहिए वैसे तो नहीं, पर चीक टीथ प्रेजेंट होते हैं जो कि इसके फूड को ग्राइंड करने में इसकी हेल्प करेंगे। लेकिन एंट ईटर हमारे पास यहाँ पर ऐसा एग्जाम्पल है जो कि हम देखेंगे कि इसके पास इलोंगेटेड ट्यूब लाइक माउथ होता है और वो लिप्स से भी एनक्लोज्ड होता है जो माउथ की ओपनिंग है, लेकिन टीथ इसके पास नहीं होते क्योंकि इसको अपनी लॉन्ग स्टिकी टंग की हेल्प से एंट्स और टर्माइट्स पे फ़ीड करना होता है, एंट हिल्स में से एंट्स को एक्सट्रैक्ट करना होता है। तो यहाँ पर Toothless मैमल के लिए हम ant eater correct answer mark कर देंगे। हालाँकि स्लॉथ, एंट ईटर और आर्माडिलो ये तीनों ही मैमल्स के अंदर जेन आर्थरा नाम के सुपर ऑर्डर में आते हैं, जिनकी जो एवोल्यूशनरी लिनिएज है बाकी मैमल से थोड़ी अलग है, इसीलिए टीथ इनमें स्टबी टाइप के होंगे, थोड़े रिड्यूस्ड होंगे, मगर जो बिल्कुल टूथलेस है उसके लिए करेक्ट आंसर हमारा एंट ईटर हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।